Unlock 4 की तैयारी में मोदी सरकार। एक सितंबर से मेट्रो सेवाएँ हो सकती हैं शुरू। क्या सितंबर से फिर खुलेंगे स्कूल, कॉलेज? जल्द जारी हो सकती है नई गाइडलाइन। देश में तेजी से बढ़ रहे कोरोना के मामलों के बीच मोदी सरकार ने Unlock के माध्यम से धीरे धीरे ढील देना शुरू किया। आगामी एक सितंबर से Unlock के चौथे चरण की शुरुआत होने जा रही है। ऐसे में सबके मन में यही सवाल उठ रहा है कि अब सरकार किन चीजों से पाबंदी हटाएगी। आशंका जताई जा रही है कि केंद्र सरकार Unlock 4 के तहत पहले सितंबर से metro train सेवाओं को शुरू करने की अनुमति दे सकती है। हालाँकि इस पर अंतिम फैसला राज्य अपने अपने यहाँ महामारी की स्थिति के हिसाब से ही लेंगे। साथ ही कुछ रिपोर्ट्स की माने तो गृह मंत्रालय जल्द ही Unlock 4 के तहत स्कूलों को फिर से खोलने पर निर्णय ले सकता है। इस महीने के अंत तक दिशा निर्देश जारी किए जाने की भी संभावना है, जिसके बाद ही सभी अटकलों से विराम लग पाएगा। दरअसल Unlock 3 के तहत गृह मंत्रालय ने जिम और योग संस्थानों को फिर से खोलने की अनुमति दी थी और कहा था कि शैक्षणिक संस्थान इकतीस अगस्त तक बंद रहेंगे। जैसा कि अगस्त माह समाप्त होने को है, Unlock 4 के लिए दिशा निर्देश तैयार किए जा रहे हैं। हालाँकि कुछ रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि शैक्षणिक संस्थान चरणबद्ध तरीके से खोले जाएँगे। ऐसा इसीलिए क्योंकि अधिकतम सुरक्षा और सावधानी बरती जा सके। इसका मतलब ये है कि एक खास स्टैंडर्ड के सभी सेक्शन के छात्र एक ही दिन स्कूल नहीं जाएँगे। लेकिन इन सब के बीच अनुमान ये भी लगाया जा रहा है कि कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए भविष्य में स्कूल कॉलेजों के खुलने की संभावना नहीं है। बीती तीन मार्च से कोरोना महामारी के चलते शिक्षण संस्थान बंद है, जिससे बच्चों की पढ़ाई पर गहरा प्रभाव पड़ा है। हालाँकि सरकार ने सभी स्कूलों और कॉलेजों को ऑनलाइन क्लास शुरू करने का निर्देश दिया था, लेकिन ये विशेष रूप से गाँव वाले क्षेत्रों में उचित व्यवस्था और स्मार्टफोन की उपलब्धता न होने के कारण प्रभावी साबित नहीं हो सका। अब तक देश में जो गतिविधियाँ प्रतिबंधित हैं, उनमें मेट्रो रेल सेवाएँ, सिनेमाघर, तरणताल, मनोरंजन पार्क, थिएटर, बार, सभागार और इसी तरह की अन्य जगहों पर प्रतिबंध लागू है। इसके अलावा सामाजिक, राजनीतिक, खेलकूद, मनोरंजन, शैक्षणिक, सांस्कृतिक, धार्मिक आयोजनों और बड़े सम्मेलनों को अगले एक महीने तक प्रतिबंधित रखा जाएगा। स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या इकतीस लाख छह हजार तीन सौ अड़तालीस हो गई है। बीते 24 घंटों में कोरोना के इकसठ हजार चार सौ आठ नए मामले सामने आए और इस दौरान 836 कोरोना संक्रमितों की मौत भी हुई है। अब तक तेईस लाख अठासी हजार पैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं और सत्तावन हजार पाँच सौ बयालीस लोगों की जान जा चुकी है। Bureau report, Punjab Kesari TV.